यार ai tools के बारे में तो हर कोई इंसान बात कर रहा है, पर क्या हम इन्हीं ai tools को यूज करके online पैसा कमा सकते हैं? और अगर हम प्रैक्टिकली वो चीज़ करते हैं तो वो चीज़ कैसी दिखेगी वो आपको पता लगेगा इस video में। और अगर इस video पे 500 लाइक्स पूरे होते हैं तो आप कंसिडर कर सकते हैं इस पर्टिकुलर video को एपिसोड 1, और मैं इसी तरीके के वीडियोस और नए ai tools को यूज करके आपके लिए क्रिएट करने की कोशिश करूंगा, जहां पे I will actually be using the AI tool. आपको ये दिखाऊंगा मैंने क्लाइंट को कैसे रीच आउट किया, क्या काम ऑफर किया और कितना पैसा कमाया। आज के लिए जो चीज बताने वाला हूं वो पर्टिकुलर AI tool use करके मैंने $350 कमाए हैं by sending some cold emails to some specific people. कौन वो लोग हैं, क्या सर्विस ऑफर कर रहा, वो चीज जल्दी से बताता हूं। आपने लाइक कर दिया ना, गुड। और हाँ, इतना अच्छे से समझ लो कि जितने भी ai tools मैंने इस पर्टिकुलर video को करने के लिए यूज किए हैं, एवरीथिंग वाज 100% फ्री, कोई कैच नहीं है, और बताऊंगा कैसे वो फ्री में मिलेगा। हाँ जी, तो इस टूल का नाम है agent AI, और इस टूल की जो ऑथेंटिसिटी है, क्रेडिबिलिटी है, किस अमेजिंग तरीके से काम करेगा वो पता लग जाएगा आपको इनके फाउंडर से जो बिल्ड किया है धर्मेश फ्रॉम हबस्पॉट। अगर आपको नहीं पता ये कौन है तो यार धर्मेश को फाउंडर और सीटीओ हैं हबस्पॉट के। इनके बारे में और डिटेल्स करने के लिए आप गूगल कर सकते हैं इनको। अब ये जो टूल है ये एक प्रोफेशनल नेटवर्क है एआई एजेंट्स का, जो अभी भी फिलहाल के लिए बीटा वर्जन में है, पर काफी सारे जो एजेंट्स हैं वो ऑलरेडी लाइव हो चुके हैं पिछले ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 15 दिनों से। और जो आपको यहाँ पे नजर आएगा, कुछ चीजें यहाँ पे ऑलरेडी लाइव है, कुछ चीजें इन ट्रेनिंग है, which will out be very very soon, and this is 100% free, कोई कैच नहीं है, कोई प्राइसिंग नहीं है फिलहाल तो। और मैंने इसी टूल को देखने के बाद में ये आइडिया सोचा कि क्यों ना मैं कुछ ऐसी सर्विसेज ऑफर करूं जो लोगों को हेल्प कर सकती है, and I will be using this particular tool. हाँ, तो वो क्या है वो सर्विसेज, देखो इससे बहुत क्लियरली पता लगा मुझे एआई एजेंट्स को देखने के बाद में कि मैं कहीं ना कहीं मार्केट रिसर्च में, कॉम्पिटिटर का जो एनालिसिस होता है, सोशल मीडिया का एनालिसिस होता है, उस सभी डेटा को ऑफर कर सकता हूं ऐसे लोगों को जिनकी छोटी कंपनीज है, ऐसे स्टार्टअप्स जिनके कॉम्पिटिटर के बारे में अगर वो जानेंगे, इन्वेस्टर्स के बारे में जानेंगे, हर एक डिटेल के बारे में जानेंगे, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। तो सिंप्लीफाई मैंने ऑफर किया मार्केट रिसर्च और competitor analysis including social media analysis to all those smaller startups, जिसके लिए मुझे डेफिनेटली ईमेल को प्रिपेयर करने की जरूरत थी और साथ ही में एक ऐसी लिस्ट तैयार करने की जरूरत थी जहां पे जिन लोगों को मैं ईमेल भेजने वाला हूं। तो सबसे पहले मैंने एक ईमेल तैयार किया, क्लियरली नजर आ रहा है, मैंने मेंशन किया अपने बारे में, मैंने मेंशन किया कि क्यों ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, कंपनी रिसर्च और कॉम्पिटिटर एनालिसिस, और मैं वहां पे क्या-क्या सर्विसेज ऑफर कर रहा हूं अपने एक्सपर्टीज के हिसाब से, which includes competitor analysis, funding data, funding stages, web traffic, social media का एनालिसिस एंड मच मोर। और मुझे डेफिनेटली ये चीज मेंशन करनी चाहिए कि मैंने ये ड्राफ्ट को ChatGPT को यूज करते हुए क्रिएट किया and I made some changes to it. इसका मतलब एक और AI tool जो मुझे इस पर्टिकुलर काम को करने में हेल्प कर रहा है। अब नेक्स्ट मुझे चाहिए था ऐसे लोगों की लिस्ट जिन्हें मैं ये ईमेल भेजने वाला हूँ और अपनी सर्विस को ऑफर करने वाला हूँ। तो अगर हम थोड़ा सा लॉजिकल सोचेंगे तो हम स्टार्टअप के फाउंडर्स, को फाउंडर्स, सीईओज को ये पर्टिकुलर ईमेल भेज सकते हैं और सर्विस ऑफर कर सकते हैं विद ऑल द डिटेल्स। मैंने लिंक्डइन को यूज करते हुए कुछ यूएस बेस्ड स्टार्टअप्स की एक लिस्ट तैयार करी, उनके फाउंडर्स, को फाउंडर की लिस्ट तैयार करी, उनके ईमेल आईडी को ढूंढा और उन लोगों को ईमेल भेजा। और ये काम मैंने बहुत लंबे टाइम तक नहीं करा। मैंने दो दिनों में लगभग लगभग 83 ईमेल्स भेजे और मुझे उनमें से तीन रिस्पॉन्सेज आए थे, जिनमें से एक मैंने क्रैक किया विद इन टू डेज और बाकी दो लोगों से अभी भी बात चल रही है। तो जिस इंसान से ये डील क्रैक हुई उसकी जो कॉन्वर्सेशन है वो कुछ इस तरीके से, ये था मेरा पहला ईमेल जो आपने ऑलरेडी देख लिया है। उन्होंने मुझे बोला एक मीटिंग को स्केड्यूल करने के लिए as per my available time, उनके कैलेंडर में अवेलेबिलिटी के हिसाब से। कॉल को स्केड्यूल किया मंडे के लिए and I waited for the call. और ये जो बात है लास्ट सैटरडे की बात है। एक जूम वीडियो कॉल के बाद में मैंने उनकी रिक्वायरमेंट को समझा, उन्होंने ये समझा कि मैं क्या क्या सर्विसेज ऑफर कर रहा हूँ। एंड when I realise कि कुछ ऐसी चीजें भी है जो शायद मैंने वहां पे लिस्ट नहीं करी है and she is the one who is actually looking for it. तो मैंने अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाते हुए अपने आप को अप सेल किया, यानी कि जो पर्टिकुलर चीज मैं सौ डॉलर में बेच रहा था, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ों के बाद में मैं उसी का जो बिलिंग है वो बढ़ाते हुए $350 कर दिया, क्योंकि she actually wanted something more than what exactly I was offering. इसी रीजन से मैंने उनको $350 का कोट दिया, पेपाल डिटेल्स अपनी शेयर करी and she sent me the amount. वो करने के बाद में विद इन 24 आवर्स मैंने जो पूरी एनालिसिस रिपोर्ट थी in detail including each and everything जो उनको चाहिए थी हमारे डिस्कशन के हिसाब से, मैंने उनको शेयर करी इन पीडीएफ फॉर्म। अब चलो ये तो पार्ट हो गया कि मैंने वो सर्विसेज कैसे ऑफर करी, कैसे लोगों को ढूंढा, किन को ढूंढा, कैसे ईमेल भेजा, कितना पैसा मिला। अब मैं आपको ये बता दूं कि ये एक्चुअली में काम मैंने किया कैसे। तो देखो यार बहुत ही ऑनेस्टली बोलूँ ना तो मैंने सिर्फ और सिर्फ इसी टूल के ऊपर रिलाई नहीं करा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मैं चाहता था मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूं, कुछ ऐसी डिटेल शेयर करूं जो उनके लिए एक्चुअली में हेल्पफुल होने वाली है। इस वजह से मैंने इस टूल के साथ में कुछ ऐसा एक और फ्री टूल यूज़ किया जो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले ये बताता हूँ ये टूल कैसे काम करता है। अब मान लो कि मैं यहाँ पे कंपनी रिसर्च एजेंट में गया, तो यहाँ पे जिस भी कंपनी के बारे में, उसके कॉम्पिटिटर्स के बारे में मुझे डिटेल्स चाहिए, मैं उनका नाम या फिर उनके डोमेन को एंटर कर दूंगा। तो अभी फिलहाल के लिए मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पर है ये कैनवा। जैसे ही आप एजेंट को रन करते हैं आपके पास में यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाती हैं, which includes a brief about the company, उनकी website, industry, number of employees, company type, ये सारी की सारी चीजें, रिसर्च के क्वेश्चंस। उसी के अलावा टेबल ऑफ कंटेंट में you have all these details including competitor analysis, funding data, funding stages, web traffic, Twitter follower count, LinkedIn follower count, team growth, Glassdoor reviews, tech products, offices, research questions. Of course जो आपको साइड में नजर आ रहा है। कॉम्पिटिटर एनालिसिस पे जाते हैं तो यू कैन एक्चुअली सी हर एक कॉम्पिटिटर का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, प्राइमरी डिफरेंसेस हैं कि वो कैसे उससे अलग हैं। उन सभी चीज़ों के बाद में यहाँ पे भी you can actually click on it and you can open their website. Funding data बहुत ही डिटेल में मेंशन्ड है, including each and every highlight और इन्वेस्टर्स जो भी है जिन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है कैनवा में, कितने फंडिंग राउंड्स हुए हुए हैं, कितना टोटल उन्होंने फंड उठाया हुआ है, लास्ट राउंड कितना था, किससे था, हर एक चीज आपको डिटेल में यहाँ पे मिल जाती है। उसी के अलावा फंडिंग के स्टेजेस हैं जो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है along with dates and everything. साथ में वेब ट्रैफिक डेटा है, ट्विटर फॉलोअर काउंट है, लिंक्डइन फॉलोअर काउंट है, टीम ग्रोथ है including all the percentages and everything, thirty days के अंदर अंदर जो भी हुआ है, टेक प्रोडक्ट्स में क्या क्या चीजें ऑफर होती है, हर एक चीज, ऑफिस कहाँ पे है, हर एक चीज मेंशन्ड है इन दिस पर्टिकुलर एनालिसिस। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप यहाँ पे कॉम्पिटिटर एनालिस्ट में जाते हैं तो भी आप सेम डिटेल्स को रिट्रीव कर सकते हैं। जहाँ पे जो चीज आपको डिफरेंट नजर आएगी वो है ये कॉम्पिटिटर स्टैटिस्टिक्स, जहाँ पे सारे कॉम्पिटिटर के जो सोशल मीडिया है, वेब ट्रैफिक है, हर एक चीज को कंपेयर किया गया है इन टेबुलर फॉर्म। उसी के अलावा अगर आप यहाँ पे वेबसाइट के कन्वर्जन को ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, इस वेबसाइट से कुछ आप ऐसे टिप्स चाहते हैं जो आपको हेल्प करेगा आपकी वेबसाइट को इंप्रूव करने के लिए, you can use that as well. आप समराइजर यूज कर सकते हैं and other agents which are in training right now उनको भी यूज कर सकते हैं। हाँ, और मैंने एक और AI tool के बारे में मेंशन किया था जो फ्री है, जिसको मैंने यूज किया इस काम को करने के लिए, और वो है nothing other than ChatGPT। जहां पे अगर आप ChatGPT में नॉर्मली कोई चीज प्रॉम्प्ट देते हैं तो आपको डिटेल्स वहां पे मिल जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं ये प्रॉम्प्ट को एंटर करता हूं तो यू कैन एक्चुअली सी कि यहाँ पे सारी की सारी डिटेल्स आपके पास में आने लगती है, जो आपके पास में अगर ऑलरेडी नहीं है तो आप यहाँ से भी फेच कर सकते हैं। इसी के अलावा एक और ऐसी चीज है जो मैंने करी इस पर्टिकुलर काम को करने के लिए, वो मैं आपको बताऊंगा इस पर्टिकुलर चीज के होने के बाद में। अब जो रिजल्ट है वो है यहाँ पे कंपनी का ओवरव्यू नजर आ रहा है, डेमोग्राफिक्स हैं, रेवेन्यू वैल्यूएशन सब कुछ चीजें हैं, मार्केट पेनिट्रेशन है, प्रोडक्ट ऑफरिंग्स हैं, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हैं, फंडिंग के बारे में डिटेल है, कॉम्पिटिटर एनालिसिस है जहां पे हर एक कॉम्पिटिटर के बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्क्रिप्शन दिया गया है जो डेफिनेटली हेल्पफुल है। कॉम्पिटिटिव एज क्या है कैनवा का वो यहाँ पे मेंशन है in terms of bullet point. उसी के अलावा मैंने यहाँ पे पूछा do SWOT analysis for Canva, तो मेरे पास में यहाँ पे स्वॉट भी हुआ हुआ है which is definitely going to be very very helpful, specially उन स्टार्टअप्स के लिए जिन्होंने शायद इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगाया हो और वो ग्रो करने के लिए डेफिनेटली इस इंफॉर्मेशन को, इस डेटा को यूज कर सकते हैं। Like this you can also do a lot of other things. यहाँ पे आप पूछ सकते हैं ChatGPT को and you can include in your detailed research report. अब एक और चीज है जो मैं डेफिनेटली चाहूंगा आपको उस चीज के बारे में पता है, वो है यहाँ पे एक्सप्लोर GPTs का सेक्शन। तो जब आप यहाँ पे जाते हैं, और मैं फ्री वाले वर्जन की बात कर रहा हूं, मैंने यहाँ पे पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लिया हुआ है ChatGPT का, तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं अगर इस पर्टिकुलर काम के लिए, अगर मुझे यहाँ पे कॉम्पिटिटर एनालिसिस करने के लिए कोई GPTs की जरूरत है, you can search for that and you can see यहाँ पे कुछ ऐसी चीजें जो शायद आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। कॉम्पिटिशन एनालिसिस, जहाँ पे अगर मैं स्टार्ट चैट करता हूँ और किसी भी कंपनी का यूआरएल डालता हूँ तो मेरे पास में कुछ और ऐसी डिटेल्स आ जाती हैं जो मेरे लिए और हेल्पफुल हो सकती है। स्वॉट के साथ साथ यहाँ पे जो कॉम्पिटिटर एनालिसिस हुआ हुआ है वहां पे काफी सारी चीजें स्पेसिफिक मेंशन है अंडर डिफरेंट कैटेगरीज जो भी शायद मेरे लिए हेल्पफुल हो सकती है। तो डिपेंडिंग ऑन जो जीपीटी आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है, आप एक्सप्लोर GPTs में जाके उसको सर्च करके उसको यूज कर सकते हैं even for other things as well. और अगर ऑनेस्टली कहूँ तो मैंने सिर्फ और सिर्फ इन AI tools के ऊपर ही अपने आप को रिलाई नहीं करते हुए मैनुअल काम को करने के लिए भी डिसाइड किया, क्योंकि मैं डेफिनेटली चाहता था जो रिपोर्ट है वो बहुत ही ज्यादा डिटेल्ड हो। मैंने जो सोशल मीडिया का एनालिसिस है, किस टाइम पे वो पोस्ट करते हैं, वो सारी जो एनालिसिस है उसको भी उसमें इंक्लूड किया था। उसकी वजह से मुझे काफी सारा मैनुअल रिसर्च भी करना पड़ा। पर अगर आपको लगता है कि आपका सारा काम AI tools कर सकते हैं तो you can definitely do it. पर एक एक्स्ट्रा एज, एक ह्यूमन टच लाने के लिए, ह्यूमन फील लाने के लिए, अपने काम को थोड़ा सा अलग दिखाने के लिए you will also have to do the manual work जो ह्यूमन वाला एलिमेंट ऐड करता है। एंड दैट इज हाउ मैंने $350 कमाए by offering this service to some people, जहां पे एक कन्वर्जन हुआ and two are still pending. And I am pretty sure अगर मैं और लोगों को ईमेल भेजता हूं तो I can definitely convert some more people and can make more money. और ये तो बहुत ऑब्वियस बात है, अगर मैं कर सकता हूँ तो आप लोग भी कर सकते हैं, पर all you will need is dedication, अच्छे से स्मार्टली काम करना, चीजों का समझना, उसमें इंटरेस्ट लेना और सिर्फ और सिर्फ AI tool के ऊपर, ऑटोमेशन के ऊपर बिलीव नहीं करना। अगेन रिमाइंड करा दो, अगर एपिसोड टू चाहते हो सिमिलर तरीके की वीडियो का तो 500 लाइक का टारगेट पूरा करने में हेल्प कर देना। बाकी मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए take care and keep hustling.